दोस्तों, हम लोग भारत का संवैधानिक इतिहास या विकास को पढ़ रहे हैं और आज हम लोग पहुंच गए हैं Indian Council Act 1861 पे। इसके पहले हमने जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अंठावन पढ़ा था। दोस्तों, इस एक्ट को लाने की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि तीन साल पहले ही तो एक्ट आया था, तो ऐसा क्या हो गया कि अब इस एक्ट को लाने की आवश्यकता पड़ गई। इसके लिए कई सारे कारण हैं, उनमें से एक मुख्य कारण है उस समय के जो सर सैयद अहमद खान साहब थे, उन्होंने एक पैम्पलेट निकाला और उसका नाम था the causes of Indian revolt. उन्होंने बताया कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उसके मुख्य कारण क्या थे। उसमें से उन्होंने एक कारण पे काफ़ी ज़्यादा जोर दिया, वो ये था कि जो ब्रिटिश हुकूमत है या जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, ये जो भी कानून बना रही है, जो भी लेजिस्लेटिव मैटर्स बना रही है, उसमें वो भारतीयों से ना कुछ पूछ रही है, ना किसी भारतीय रिप्रेजेंटेटिव या प्रतिनिधि को अपनी काउंसिल में शामिल कर रही है। तो जिनके ऊपर कानून बनाया जा रहा है, जिन पर कानून को पालन करवाया जाएगा, उनसे ही नहीं पूछा जा रहा है कि आपके ऊपर हम कौन सा कानून लाएं। तो ये जो असंतोष या रोष व्याप्त हुआ था, ये भी एक मुख्य कारण था इस क्रांति को होने का। तो अंग्रेज़ों को ये बात समझ में आई और उन्होंने इस एक्ट के माध्यम से अपनी उस गलती को सुधारा। और इस एक्ट में हम देखेंगे कि भारतीयों को भी जो विधायी काउंसिल है, लेजिस्लेटिव काउंसिल है, जो कि नियम कायदे कानून बनाती है भारत के लिए, उसमें भारतीयों की एंट्री होगी। और भी कुछ प्रावधान इस एक्ट में है, चलिए शुरू करते हैं। तो उस समय जब ये एक्ट आया तब जो Bharat secretary of state for India थे वो थे सर Charles Wood. इनका नाम आपको शायद सुना लग रहा होगा क्योंकि जो वुड डिस्पैच आया था वो इनकी ही अध्यक्षता में आया था, जो भारत में एजुकेशन सिस्टम के सुधार के लिए था, और वो अठारह सौ चौवन में आया था। तो इस समय ये भाई साहब Secretary of State हैं सर Charles Wood, और इस एक्ट में क्या क्या मेन बातें थीं वो देख लेते हैं। तो पहला कि जो गवर्नर जनरल की एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी उसमें अभी तक चार मेंबर्स हुआ करते थे। दोस्तों, जो सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आया था, अब उधर अगर आप लोग उसको फिर से अगर रिवाइज़ करें या फिर आपको याद होगा, तो तब जो गवर्नर जनरल की काउंसिल थी उसमें चार मेंबर्स थे। और जब पिट्स इंडिया एक्ट आया सत्रह सौ चौरासी में, सेवनटीन एट्टी फोर में, तो गवर्नर जनरल की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसकी संख्या चार से तीन कर दी गई। ऐसा इसलिए किया गया कि ये जो काउंसिल की जो भी फैसले होते थे ये बहुमत पे होते थे। तो अगर ये जो चार मेंबरान्स हैं या चार जो मेंबर हैं, अगर ये किसी बात पे सहमत हो जाएं तो ये गवर्नर जनरल की भी नहीं चलने दे सकते थे, क्योंकि बहुमत का फैसला होता था। और उस समय एक मेंबर थे फ्रांसिस नाम के, उनकी जो उस टाइम के गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे वॉरेन हेस्टिंग, उनसे नहीं पड़ती पटरी खाती थी, और वो कई मामले में वॉरेन हेस्टिंग के जो फैसले थे उसको या पूरा नहीं करवाते थे या फिर वो ऐसा कोई डिसीजन लेने नहीं देते थे। और इसी बात को देखते हुए जो पिट्स इंडिया एक्ट आया था उसमें जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी उसकी संख्या चार से तीन कर दी थी, मतलब गवर्नर जनरल को मिला के तीन मेंबर्स होंगे।
और बाद में फिर इसको रीइंस्टेट किया गया। तो आज जो हम देख रहे हैं इस एक्ट के माध्यम से, इस टाइम जो भारत का जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया है या उसी को हम वाइसराय ऑफ इंडिया कह रहे हैं, उसकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल में एक और मेंबर की एंट्री की करी गई। अब कुल मेंबर्स हो जाएंगे पाँच और वाइसराय को मिलाकर टोटल छः लोग रहेंगे एग्जीक्यूटिव काउंसिल में। तो जो पाँचवें मेंबर जोड़ा गया ये वित्त मंत्री मेंबर रहेगा, एक तरह से फाइनेंस मेंबर रहेगा और फाइनेंस का काम देखेगा। तो अब आप लोगों के दिमाग में लगेगा कि ये क्या हो रहा है, मतलब ये वित्त देखने वाला मेंबर कहाँ से आ रहा है। तो असल में हुआ क्या, इतने सालों से जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनी थी तो जो गवर्नर जनरल रहा उसने एक तरह से काम का बंटवारा कर दिया, जिसे पोर्टफोलियो सिस्टम कहते हैं कि भाई आप ये देख लो, आप ये काम देख लो, आप वित्त देख लो, आप सैन्य देख लो, आप सिविल मामला देख लो। तो इतने सालों में सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर अठारह सौ इकसठ तक में ये जो बाइफर्केशन ऑफ वर्क था इतना अच्छा हो गया कि अब हम पांचवें मेंबर जब ला रहे हैं तो हम उसको कह रहे हैं कि ये पांचवें मेंबर क्या काम देखेगा, फाइनेंस का काम देखेगा। और एक छठवें मेंबर की भी एंट्री होगी, वो अठारह सौ चौहत्तर में होगी, जिसको होगी पब्लिक वर्क्स, जो लोक निर्माण के काम है उसके लिए होगी। क्योंकि अंग्रेजों ने क्रांति के बाद, अठारह सौ सत्तावन क्रांति के बाद, वैसे डलहौजी के टाइम से ही, डलहौजी साहब अठारह सौ अड़तालीस में आए थे और अठारह सौ छप्पन तक रहे थे, तो उनके टाइम से ही भारत में बहुत तेज़ी से विकास कार्य शुरू हो गए थे और क्रांति के बाद तो ये विकास कार्य और तेज़ी से होने लगे। तो छठवां मेंबर की भी एंट्री होगी जो पब्लिक वर्क्स को देखेगा, ये एटीन सेवेंटी फोर में होगी। तो इस टाइम जो भारत के वाइसराय हैं वो हैं LORD CANNING. और LORD CANNING एक तरह से कहें तो भारत के आखिरी गवर्नर जनरल भी कहलाएंगे और पहले वाइसराय कहलाएंगे। तो इन्होंने पहली बार पोर्टफोलियो सिस्टम की शुरुआत की, मतलब काम बांटने की शुरुआत की। और जैसा कि हम देख रहे हैं कि इन्होंने अपनी काउंसिल में अलग अलग लोगों को अलग अलग काम दे रखा है। जैसे हम यहाँ बात करें तो किसी को फाइनेंस का काम मिला है, किसी को यहाँ पे सिविल का काम मिला है, किसी को यहाँ पे मिलिट्री वाला काम मिला है। तो एक तरह से काम का बंटवारा जो आज भी आप देखते हैं कि जो मुख्यमंत्री होते हैं, प्रधानमंत्री होते हैं, अपने मंत्रियों को विभाग या डिपार्टमेंट बांट देता है, इसे पोर्टफोलियो सिस्टम कहते हैं। तो इसकी शुरुआत अठारह सौ इकसठ के Indian Council Act से हो रही है। और ये सब जो चीज़ हम आज अपनी राजनीति में देख रहे हैं, संविधान में देख रहे हैं, या फिर जो हमारी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी उसमें देख रहे हैं, इन सब की छाप आपको इन सारे एक्टों में कहीं ना कहीं मिलेगी। इसीलिए हम इसे कहते हैं कि ये भारत का जो संवैधानिक विकास है या फिर भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट है उसका इतिहास हम पढ़ रहे हैं। तो ये आपको इतिहास के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है, मॉडर्न हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, और पॉलिटिक्स में तो इम्पोर्टेंट है ये। तो LORD CANNING ने जो गवर्नर जनरल और वाइसरॉय ऑफ इंडिया है, इन्होंने पोर्टफोलियो सिस्टम की शुरुआत की। अब मैं उम्मीद करता हूँ पोर्टफोलियो सिस्टम में आपको कोई डाउट नहीं होगा। अब अगली जो इसमें बात ये थी कि जो लेजिस्लेटिव काम थे, जो कि विधायी वाले काम थे, नियम कायदे कानून बनाने वाले काम थे, उसके लिए लेजिस्लेटिव काउंसिल थी। अब इस काउंसिल में गवर्नर जनरल साहब को या वाइसराय कहना ठीक रहेगा, तो वाइसराय को एक अधिकार दिए गए कि भाई आप टोटल बारह मेंबर्स की तो लेजिस्लेटिव काउंसिल है ही है, पहले छः थे, अब उसको छः और एक्सटेंड कर दिया गया था। तो इन बारह के अलावा आप छः से बारह लोगों को नॉमिनेट कर सकते हो। मतलब आप जब भी कोई ऐसा कानून बना रहे हो तो आप छः से लेकर बारह लोगों को नॉमिनेट कर सकते हो जो कि लेजिस्लेटिव के बारे में जानते हो, उनको विधायी ज्ञान हो, लॉ का ज्ञान हो, उनको आप नॉमिनेट कर सकते हो। तो ये ध्यान रखना है कि जो एग्जिस्टिंग लेजिस्लेटिव काउंसिल थी बारह मेंबर्स की, उसके अलावा भी छः से बारह लोग एक्स्ट्रा बाहरी लोगों को नॉमिनेट कर सकता है कौन, वाइसराय ऑफ इंडिया। और इसी नॉमिनेशन में, इसी जो नॉमिनेट करने की जो ताकत है, इससे हम देखेंगे कि तीन भारतीयों को ये मौका मिला। तो ये जो तीन भारतीय हैं जिनको नॉमिनेट किया गया था, जो वाइसराय की, देखिए आप तो मैं वाइसराय कह दूँ या गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कह दूँ, दोनों पद एक ही हैं। लेकिन क्रांति ये जो अठारह सौ अंठावन का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था उसके तहत रानी का शासन हो गया था, और रानी के शासन में जो यहाँ का जो उसका प्रतिनिधि था वो वाइसराय रहता है। तो कंफ्यूज होने की बात नहीं है इसमें। तो चाहे तो वाइसराय की जो लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात करते हो तो इसमें इनको छः से बारह मेंबर्स को नॉमिनेट करने का अधिकार मिल गया। इसमें इन्होंने उस अधिकार का उपयोग करते हुए कैनिंग साहब ने तीन भारतीयों को एंट्री दी। यही बात सर सैयद अहमद खान कह रहे थे कि कुछ भी नियम कायदे कानून बनाओ तो कम से कम भारतीयों को अपनी बैठक में बुलाओ, उनको अपने काउंसिल के या परिषद में मेंबर तो बनाओ, भारत के लोगों लगे तो कि यार हमारा कोई व्यक्ति वहाँ बैठा है और वो हमारी बात रखेगा। ध्यान देने वाली बात यह है कि जो भी यहाँ पे नॉमिनेशन होगा तीन भारतीयों का, उनको कुछ भी कहने बोलने या बहस करने का अधिकार नहीं रहेगा। लेकिन ये एक सिंबॉलिक जेस्चर है या सिंबॉलिक जीत कह सकते हैं कि भारतीयों को कम से कम वाइसराय की जो विधायी काउंसिल या लेजिस्लेटिव काउंसिल उसमें एंट्री तो मिली। तो ये तीन जो व्यक्ति थे वो थे बनारस के RAJA OF PATIALA के महाराज और SIR DINKar RAO. ये तीन लोगों को एंट्री मिलती है वाइसराय की लेजिस्लेटिव काउंसिल में। अब अगली जो बात है वो ये है कि जो भी लोग इस काउंसिल में आएंगे उनका जो कार्यकाल होगा मेंबर्स का वो दो साल का रहेगा। और ये कहा गया कि कम से कम आधे लोग, जो एडिशनल की बात कर रहा हूँ, छः से बारह लोग जो नॉमिनेट हो रहे हैं उनमें से कम से कम आधे लोग ऐसे होने चाहिए, या तो वो ब्रिटिश होने चाहिए या फिर इंडियन होने चाहिए। तो इंडियन और ब्रिटिश की शर्त थी तो इंडियन आ गए तीन लोग। अच्छा, अब इस एक्ट में ये कहा गया कि अगर कोई बिल जो कि पब्लिक रेवेन्यू से या डेप्ट से, उधार से, मिलिट्री से, धर्म से या विदेशी मामले, अब यहाँ पे विदेश मतलब कोई दूसरे देश की बात नहीं हो रही है, जो इलाका अंग्रेज़ों का है वो तो उनका है, उसके अलावा अगर कोई दूसरा राजा है या दूसरी कोई प्रेसिडेंसी, प्रेसिडेंसी नहीं कहेंगे, दूसरा कोई अगर प्रिंसली स्टेट है तो उससे कोई भी सलाह मशवरा या कोई भी संधि को हम फॉरेन अफेयर्स कह रहे हैं। तो यह फॉरेन अफेयर्स से जुड़े हुए कोई भी मुद्दे हैं, इन टॉपिक से रिलेटेड हुए कोई भी अगर बिल आता है तो वो बिना गवर्नर जनरल या बिना वायसराय की सहमति से पास नहीं हो सकता, ये शर्त रख दी गई। और क्योंकि अब ये वायसराय किसकी बात मानेगा, वायसराय Secretary of State की बात मानेगा, और सेक्रेटरी Secretary of State कौन है? वो ब्रिटेन की पार्लियामेंट में कैबिनेट रैंक का मंत्री है, और वो किसके लिए उत्तरदायी है? क्राउन के लिए, ताज के लिए। तो अल्टीमेटली जो रानी चाहेगी, जिस बिल पे चाहेगी उसी बिल पे साइन होगा। अगर रानी कहेगी इस बिल पे साइन नहीं करना है तो वायसराय नहीं करेंगे, और ये शर्त भी रख दी कि बिना वायसराय के साइन से ये जो कुछ हेडर है या टॉपिक्स हैं उनका बिल पास नहीं माना जाएगा। साथ में ये कहा गया अगर कोई बिल या कोई मसौदे पे काउंसिल अपना निर्णय बना लेती है या निर्णय दे लेती है तो भी उनके डिसीजंस को, उनके निर्णय को वायसराय पलट सकता है, ओवर रूल कर सकता है। साथ में ये कहा कि अगर इमरजेंसी आ गई तो वायसराय ऑर्डिनेंस जारी कर सकता है। आज भी ऑर्डिनेंस निकलते हैं, अगर केंद्र सरकार की बात करें तो राष्ट्रपति निकालते हैं, राज्य सरकार की बात करें तो राज्यपाल निकालते हैं, गवर्नर निकालते हैं। तो ये तब निकलते हैं ऑर्डिनेंस जबकि जो सदन है वो आ, उसकी प्रोसीडिंग चल ना रही हो, उसकी कार्रवाई जब नहीं चलती रहती, तब अगर कोई देश हित में या राष्ट्र हित में कोई ऐसा मसले होते जिस पर कानून बनाना कंपलसरी होता है, ज़रूरी हो जाता है, तो ऑर्डिनेंस निकाला जाता है। इसे हिंदी में अध्यादेश कहते हैं। तो इसकी शुरुआत भी एक तरह से अठारह सौ इकसठ का जो Indian Council Act है उसमें हो रही है। तो कहा है कि अगर इमरजेंसी की कंडीशन है तो गवर्नर जनरल बिना अपनी काउंसिल से पूछे भी ऑर्डिनेंस निकाल सकती है। साथ में ये कहा गया कि अगर गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया या वाइसराय ऑफ इंडिया कुछ ऐसा कानून बनाता है जो कि ब्रिटिश हुकूमत के हित में नहीं है तो उसको Secretary of State उस कानून को रद्द कर सकता है। मतलब ऐसा नहीं कि ऑटोक्रेटिक नहीं हो जाएगा, वाइसराय अपने मन से काम करेगा। साथ में 1833 के एक्ट में जो कानून बनाने का पावर जो नीचे नीचे वाली प्रेसिडेंसी के पास था, जैसे बॉम्बे प्रेसिडेंसी के पास था, मद्रास प्रेसिडेंसी के पास था, ये हमने छीन लिया था और ये हमने सेंट्रलाइज कर दिया था किसको, जो आपकी बंगाल प्रेसिडेंसी थी, और साथ में उसकी हमने लेजिस्लेटिव जो काउंसिल की संख्या थी वो छः से बारह कर दी थी। तो ये जो सेंट्रलाइजेशन ऑफ हुआ था कानून बनाने का या लेजिस्लेशन बनाने का, उसको फिर डिसेंट्रलाइज किया गया और फिर से जो बेंग मद्रास वाली प्रेसिडेंसी है और जो बॉम्बे वाली प्रेसिडेंसी है उसको लेजिस्लेटिव राइट्स दे दिए गए, मतलब वो अपने क्षेत्राधिकार में कानून बना सकती है। तो ये हमने छीना कब था, 1833 के एक्ट में। अच्छा, अब अगली बात कर लेते हैं कि जो वाइसरॉय रहेगा वो पूरे भारत देश के लिए, जहाँ भी कंपनी का शासन है, जो भी एरिया है, वहाँ के लिए वो रूल बना सकता है। आज हमारे साथ भी ऐसा है कि भाई केंद्र सरकार के पास केंद्र सूची में अधिकार है और नियम बनाने का, राज्य सरकार के पास राज्य सूची में अधिकार है नियम बनाने का, और एक समवर्ती कंकरेंट लिस्ट है जिसमें दोनों कानून बना सकते हैं। लेकिन अगर केंद्र सरकार ने कानून बना दिया तो राज्य सरकार का कानून नल एंड वॉइड हो जाएगा, या फिर राज्य सरकार अगर उस किसी कंकरेंट लिस्ट के किसी टॉपिक पे या किसी मद पे, आइटम पे अगर केंद्र सरकार का कोई लॉ है तो राज्य सरकार लॉ नहीं बना सकती। मतलब एक तरह से सुपीरियर है कंकरेंट लिस्ट में। और यही कुछ बात यहाँ भी है कि अगर पूरे देश के, पूरे ब्रिटिश टेरिटरी के लिए अगर वाइसराय ने कोई कानून बना दिया तो फिर वो उस हेडर पे या उस टॉपिक पे, उस आइटम पे, उस मद पे जो ये लोकल प्रेसिडेंसी है, मतलब छोटी प्रेसिडेंसी बंगाल, वो सॉरी मद्रास और बॉम्बे वाली, वो कानून नहीं बना सकती। साथ में ये कहा गया कि भाई नई प्रोविंसेस आप बना लीजिए, ये अधिकार दिए गए। और कहा कि भाई गवर्नर की सहायता के लिए लेफ्टिनेंट गवर्नर या जैसे उपराज्यपाल कहते हैं उसका पद आप बना सकते हैं। और ये भी कहा गया कि जो और प्रेसिडेंसी हमने बनाई, जैसे हमने आसाम प्रेसिडेंसी बनाई, पंजाब प्रेसिडेंसी बनाई, बर्मा बनाई या north western frontier provinces presidency बनाई, तो इसमें भी लेजिस्लेटिव काउंसिल का गठन हो सकता है और यहाँ भी हम लेफ्टिनेंट गवर्नर का पोस्ट बना सकते हैं। ये लिखा हुआ है कि किस कहाँ पे कब बनाया गया। अब इसके कुछ असेसमेंट देख लेते हैं कि भाई ये अच्छा क्या था, बुरा क्या था। तो पहली बात तो ये थी कि जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थे वाइसराय की, वो उसका रोल बड़ा लिमिटेड था। हमने देख लिया है कि अगर वो कोई कानून बनाते हैं तो उसको वाइसराय ओवर रूल कर सकता है, वाइसराय चाहे तो उनकी उनसे बिना पूछे भी ऑर्डिनेंस निकाल सकता है, वाइसराय चाहे तो आ, कुछ जैसे फॉरेन अफेयर्स हो गया या मिलिट्री हो गया, रिलीजन हो गया, डेप्ट हो गया, फाइनेंस हो गया, इस ऐसे टॉपिक्स पे बिना उसकी सहमति से कोई कानून बनेगा ही नहीं। तो एक तरह से जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है उसका जो रोल है वो लिमिटेड हो गया और साथ में एक तरह से एडवाइजरी भी हो गई। और जो इंडियन मेंबर्स मेंबर्स हैं उनको तो बोलने का भी अधिकार नहीं है, सिर्फ वो प्रोसीडिंग या जो बैठक है उसमें भाग ले। और इंडियन का नॉमिनेशन शुरू हो गया, एक तरह से भारतीयों की एंट्री हो गई विधायी कार्य में। और डिसेंट्रलाइजेशन हमने देख ही लिया कि भाई जो बॉम्बे प्रेसिडेंसी और मद्रास प्रेसिडेंसी है उनके पास फिर से कानून बनाने का अधिकार आ गया। और गवर्नर जनरल यानी वाइसराय को ऑर्डिनेंस की एक पावर मिल गई, एक एब्सोल्यूट पावर मिल गई। तो ये जो सारी बातें हमने की, ये Indian Council Act 1861 या 1861 का है। और उसके बाद हम 1892 का एक्ट देखेंगे, तो वो हम बात करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।